हेलो व्हाट्सअप गाइस, आज हम इस वीडियो में देखने जा रहे हैं accordion in React वर्जन 19। जी हाँ गाइस, तो accordion क्या होता है सबसे पहले तो आप स्क्रीन पे देख लीजिए। ये आपका accordion है। वी हैव मल्टीपल लिस्ट, आप चाहो तो कितना भी लिस्ट क्रिएट कर सकते हो। सबसे पहले यहाँ पे जो भी डेटा हमें मिल रहा है वो एपीआई के थ्रू मिल रहा है, जेसन एपीआई के थ्रू मिल रहा है, कुछ भी मैंने हार्ड कोड नहीं की है। एंड सेकेंड थिंग, जब भी यहाँ पे आप देख सकते हो क्या दिखाई दे रहा है आपको, यहाँ पे शो का बटन दिखाई दे रहा है, राइट। एंड द मोमेंट इस शो वाले बटन पे मैं करता हूँ क्लिक, बूम गाइस सी, आप देख सकते हो कि हमें हमारा डेटा दिखता है। यहाँ पे आप देख सकते हो, हाँ ऑलवेज ये सभी के सभी क्वेश्चन है, बट जैसे ही हम शो वाले बटन पे क्लिक करेंगे हमें उसका आंसर मिलेगा। एंड साथ ही साथ आप बहुत क्लियरली देख सकते हो सारे बटन तो आपके शो है, बट जिसको आपने क्लिक किया था अब वो जो बटन है फ्रॉम शो टू क्लोज में वो कन्वर्ट हो गया है। तो जिससे मुझे ये पता चल रहा है अच्छा यहाँ पे अगर मुझे क्लोज करना है तो इसको मैं क्लिक कर सकता हूँ। एंड द मोमेंट क्लिक करता हूँ बैक टू नॉर्मल, ये अपने ओरिजिनल स्टेट पे आ जाता है। तो ये आपका कहलाता है accordion in normal web design term. तो ये accordion आप React की मदद से भी बना सकते हो, H T M L, C S S, JavaScript की मदद से बना सकते हो, नेक्स्ट, व्यू, एंगुलर, लाइक किसी भी के भी मदद से आप जब इस तरीके का एक फंक्शनैलिटी या एक लेआउट क्रिएट करते हो देन वो आपका एक accordion कहलाता है। अब इसमें बेस्ट पार्ट ये है कि आप इसमें एनिमेशन ऐड कर सकते हो। एंड सेकंड बेस्ट पार्ट है कि सपोज मैंने फर्स्ट वाले को क्लिक की तो मुझे ये क्लोज दिखाई दे रहा है एंड मुझे इसका आउटपुट दिखाई दे रहा है। तो बहुत बार होता ऐसा है कि लाइक उनको इतने प्रॉपर तरीके से आइडिया ना हो मे बी, तो जब आप सेकंड टाइम क्लिक करते हो तो उनका ये तो ओपन रहता ही रहता है, सेकंड वाला भी ओपन हो जाता है। बट हमारे केस में वैसा नहीं, एक प्रोफेशनल जो एक accordion क्रिएट करता है देन हम मेक श्योर करते हैं कि द मोमेंट में कोई दूसरे टैब को अगर ओपन करता हूं तो जो प्रीवियस मेरा टैब था वो क्लोज हो जाता है अपने आप। सपोज मैं लास्ट वाले को क्लिक कर रहा हूँ, I know आपको लास्ट वाला दिख नहीं रहा है, चलो मैं सेकंड लास्ट वाले को क्लिक करता हूँ, इस वाले पे मैं क्लिक करने जा रहा हूँ, ठीक है। द मोमेंट क्लिक करूंगा, बूम गाइस सी, हमारा जो प्रीवियस जो ये कंटेंट था ये सेकंड वाला वो ऑटोमेटिक क्लोज हो गया। ये देख सकते हो, आप देख सकते हो यहाँ पे एट अ टाइम सिर्फ कोई एक ही ओपन रहेगा। एंड ये हम प्योर React की मदद से करने वाले। एंड आपको एक स्पेशल चीज़ भी आज पता चलेगा कि ये जो फंक्शनैलिटी है इसको आप कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हो। एंड ये जो फंक्शनैलिटी आज हम इंप्लीमेंट करने जा रहे हैं वो बहुत जगह यूज होता है। I know guys, अब बहुत बातें हो गई है, बिना किसी देर के हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले हमारा React वर्जन 19 सीरीज अभी तक नहीं देखा तो जरूर चेकआउट कीजिए। ऑलमोस्ट नाइन्टी फिफ्थ या नाइन्टी सिक्स्थ वीडियो है, इससे बेटर आपको कहीं नहीं मिलने वाला। एंड गाइस, इस वीडियो का लाइक टारगेट है सिर्फ और सिर्फ 5000 लाइक्स। I know ये आप कर सकते हो। And we are very close to 7 lakh subscriber. अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा, हमारा React का मेगा प्रोजेक्ट आने वाला एंड मैं नहीं चाहता आप उसको मिस कीजिए। एंड द बेस्ट पार्ट, आज जो भी इस वीडियो में मैं बताऊंगा सबका Source Code बिल्कुल फ्री में मैंने ऑलरेडी प्रोवाइड कर चुका है। लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। Here is this source code. And guys, if you want to get my complete 2017 से लेके अभी तक 5 साल में मैंने जितने वीडियोस बनाए सबका Source Code, देन यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको सारे मेरे Source Code मिल जाएंगे सिर्फ और सिर्फ 249 रुपीज़ में, जितने भी मेरे प्रोजेक्ट है सबके, ठीक है। तो if you want to support me, मुझे बहुत खुशी होगी क्योंकि यूट्यूब में मिलता कुछ नहीं है आजकल, तो आपके भरोसे बैठा हूँ मैं, तो आप प्लीज़ हेल्प कर सकते हो इतना।
ठीक है। Source Code तो इस, इस वाले का तो Source Code फ्री है, कोई टेंशन नहीं है। ऑलराइट गाइस, तो अब हम बिना किसी देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आप देख सकते हो कि मैंने एक न्यू फोल्डर ओपन की, यहाँ पे एकदम स्क्रैच से करेंगे, कोई जल्दी नहीं है, आराम से आप बैठिए, ठीक है। तो सबसे पहले लेट्स बिल्ड our what, मैं एक बार देख लेता हूँ कुछ है क्या इसके अंदर, नहीं कुछ नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले गाइस हमें अपना विट की मदद से React एप्लीकेशन क्रिएट करना होता है, ठीक है। M Q M create Vite and then latest, ये आपको मालूम है। And if you don't know ये मैंने क्या कर दिया, तो गाइस देन आपको हमारा React सीरीज देखने की बहुत ज़्यादा नीड है। React accordion, एकॉर्ड लिख देता हूँ मैं, ठीक है, या ठीक है, using React and then we will use the JavaScript, ठीक है। या अब आप यहाँ पे बहुत क्लियरली देख सकते हो कि मुझे उस फोल्डर के अंदर जाना है, React का भी जो मैंने क्रिएट की, एनपीएम इंस्टॉल लिखना है एंड देन उसको रन करना है, ठीक है। हमें कोई दूसरा पैकेज की नीड नहीं है। सो सी डी उसके अंदर जाता हूँ मैं, देन एनपीएम इंस्टॉल आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने गाइस एनपीएम इंस्टॉल भी मैं लिख रहा हूँ, तो एंटर हिट करता हूँ। एंड द मोमेंट ये मैं करता हूँ तो आप देखना कि यहाँ पे आपका ये जो प्रोजेक्ट है सब बन के रेडी है, सोर्स फोल्डर हमें मिल चुका है। एंड अगर आप बन के थ्रू करते या पी एन पी एम तो थोड़ा जल्दी हो जाता, बट येस अगर आप एन पी एम इंस्टॉल लिखते हो थोड़ा सा टाइम लेता है, बट हमारा काम हो गया N P M run and then dev. So the moment इतना मैं करता हूँ मेरा ये काम हो गया है परफेक्ट। सो अब मैं चलता हूँ यहाँ पे एंड सी कुछ अब आपको इस तरीके से दिखाई दे रहा है। ऑलराइट, तो अभी ये जो आपको ऐसा दिखाई दे रहा है हमें उसको कुछ इस तरीके से बनाना है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले सोर्स फोल्डर index dot C S S इसको हटाओ, app dot C S x इसको भी हटाओ, क्योंकि हमें जो डिफॉल्ट है कुछ भी नहीं चाहिए, ठीक है। अब आ, मैं आपको बताता हूँ कि इसका जो लिंक है Source Code का नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, इस पर क्लिक कीजिए तो आप यहाँ पे आ जाओगे। यहाँ पे सोर्स पे आइए, we have our A P I dot C S S, इस पे आइए, इसको कम्प्लीटली कॉपी कीजिए, या तो आप यहाँ से भी कर सकते थे, it's totally up to you, जहाँ से आपको मनो कीजिए, एंड यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए। तो मैंने Source Code प्रोवाइडेड है, देखो अब अब तो कोई टेंशन नहीं है ना गाइस किसी को कि आपने सी एस एस दिखाया नहीं, अब तो Source Code से कॉपी पेस्ट करके दिखा दिया मैंने। आराम से आप बैठ के एकदम इसको देखिए, ठीक है, क्या मैं यहाँ पे कर रहा हूँ। ऑलराइट, ठीक है, इतना मेरा काम हो गया है, ठीक है। ऑलराइट, तो देखो अपने आप ही कुछ ऐसा हो गया, अपने आप ही इसका लुक एंड फील कुछ ऐसा हो चुका है, जो कि बहुत अच्छी बात है। सो इंडेक्स को मैं हटा रहा हूँ। अब मैं चलता हूँ हमारे app dot J S file पे, इसको भी मैंने कंप्लीट हटा दिया, ठीक है। So let const we have app and then we need to return, and मैं यहाँ पे एक accordion करके एक मैं कंपोनेंट क्रिएट करूँगा, ठीक है। Export we have a default and then app, ये आपको दिखाने की नीड नहीं, I know. अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मैं चलूँगा सोर्स फोल्डर, एक कंपोनेंट क्रिएट करने जा रहा हूँ, कंपोनेंट्स, उसके अंदर एक न्यू फाइल क्रिएट करूँगा। अभी ये accordion जो मैं बनाना चाहता हूँ, accordion डॉट जे एस एक्स, ठीक है। अब ऑल राइट, ठीक है, accordion डॉट जे एस एक्स के अंदर मुझे ये सब कुछ बनाना है। तो सबसे पहले we have this heading and all, तो चलते हैं यहाँ पे const we have a accordion ठीक है, रिटर्न इस तरीके से मैंने लिख दिया, ठीक है। अब यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें आएंगी, जैसे सबसे पहले हेलो React कर देता हूँ कि यह हमें मिल रहा है या नहीं, एंड इधर ही एक्सपोर्ट कर दो इसको, ठीक है। यहाँ पे मैं चलता हूँ एंड इसको मैं control and then space hit करता हूँ एंड मैंने कर ली इसको इंपोर्ट, ठीक है। तो कुछ वो इस तरीके से आपका प्रोजेक्ट फिलहाल अभी दिख रहा है एंड यहाँ पे मैं चलूँगा एटलीस्ट तो हेलो React मुझे आ गया। चलो ठीक है, ऑलराइट। अब ये जो आपको ऐसा दिखाई दे रहा है, मुझे कुछ उसको इस तरीके से क्रिएट करना है, ठीक है। एंड एक और चीज़ ऐप डॉट जे एस एक्स में हमने जो वो इम्पोर्ट जो सी एस एस फाइल है उसको हमें इम्पोर्ट करना पड़ेगा, इम्पोर्ट डॉट सी एस एस, ठीक है, नॉर्मल। इतना अगर हम करते हैं तो कुछ वो आपको इस तरीके से दिखाई दे रहा है, परफेक्ट, ठीक है। तो सबसे पहले तो हेलो React के बदले we need a hello, I mean the accordion, and कुछ चीज़ें हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। ऑलराइट, तो सबसे पहले ध्यान से देखिएगा, ये जो एक पार्ट है, मैंने जैसे कि आपसे कहा कुछ भी हार्ड कोडेड नहीं है, ये हमें एपीआई के थ्रू हमें मिल रहा है, ठीक है। अब एपीआई के थ्रू हमें मिल रहा है तो अच्छी बात है, लेकिन साथ ही साथ अब आप देखोगे उसमें भी फर्दर ये जो एक पर्टिकुलर कार्ड है वो टोटली डिफरेंट है, ये जो एक पर्टिकुलर कार्ड है वो डिफरेंट है। कहने का मतलब है कि सभी एक दूसरे से क्या है, डिफरेंट है, ठीक है। अब डिफरेंट है उसमें भी आप अगर ध्यान से देखोगे तो देखो इस पर्टिकुलर इंडी, देखो पहले तो एक कॉमन कंपोनेंट, ये येलो बॉक्स, उसके अंदर एक कॉमन कंपोनेंट, फिर ये जो ग्रीन बॉक्स वो एक कॉमन कंपोनेंट, उसके अंदर भी we have this particular question and at the end we have this particular button. तो यहाँ पे ये जो क्वेश्चन एंड then ये जो बटन है वो सेम एक कॉमन पेरेंट के अंदर है, एंड हमने डिस्प्ले फ्लेक्स की मदद से एक को लेफ्ट एक को हमने राइट कर दी। एंड जब भी हम किसी पे क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हो वो डेटा हमें ठीक उसके नीचे दिखाई देता है। मतलब हमने एक पैराग्राफ यहाँ पे लेके रखा है इस, इसको दिखाने के लिए। इसको भी मैंने एक पैराग्राफ के अंदर लिया एंड एक मेरा बटन है। तो कहने का मतलब अगर मैं आपको ये बताऊं तो इट्स एकदम ईजी इसका यूजर इंटरफेस, ठीक है। सो आप देखिए मैं क्या करता हूँ, ये सब कुछ बनाने से पहले मैं यहाँ पे चलूँगा, मेरे सोर्स फोल्डर पे एक न्यू फोल्डर क्रिएट करूँगा जिसका नाम होगा एपीआई, ठीक है। उसके अंदर एक न्यू फोल्डर क्रिएट करूँगा जिसका नाम होगा, अ, FAQ डॉट, अ, जेसन, ठीक है। मैंने रख दिया यहाँ पे ये, ऑलराइट। अब यहाँ पे वापस आइए, मैं लाइक आपके लिए एकदम ईजी करना चाहता हूँ कि यहाँ पे आप देख सकते हो API FAQ dot JSON, यहाँ पे आके आप इसको कॉपी कर लीजिएगा, यहाँ पे पेस्ट कर लीजिए, ठीक है। देखो कितना ईजी हो गया। अब आपके लिए भी एकदम ईजी मेरे कोड को फॉलो करने के लिए, एंड मेरे लिए तो ईजी है ही ऑलरेडी, है ना। एंड इसी बात पे please guys like and subscribe जरूर कर दीजिएगा। चलो इतना मेरा काम हो गया, ऑलराइट। अब ये जो डेटा है इसको सबसे पहले मुझे गेट करना होगा एंड then मुझे डिस्प्ले करना होगा। वो जो क्लिक करने वाली फंक्शनैलिटी तो बाद में, पहले एटलीस्ट इस डेटा को मुझे गेट करना है एंड यहाँ पे दिखाना है।
ऑल राइट, ठीक है, नो प्रॉब्लम। सो accordion पे मैं चलूँगा। सबसे पहले उस डेटा को मैं गेट कैसे करूँ? गेट करने के लिए तो obviously I need to import. All right, I guess मैंने तो FAQ ही लिखा हुआ है, FAQ कर देता हूँ मैं, ठीक है। फ्रॉम, अब ध्यान से देखना, ये भी एक ट्रिक है कि वो जो पर्टिकुलर पाथ है एंड हम जिस फिलहाल फोल्डर के अंदर, बेसिकली फाइल के अंदर है, उनके बीच की दूरी अगर हमें फाइंड आउट करना, <laughs> आई मीन मैथ की बात नहीं कर रहा हूँ, बट ये देखो ना, द मोमेंट ये मैं लिखता हूँ तो A P I assets component A P I के अंदर मैं आ गया हूँ, ठीक है। तो API में मैं जाऊँगा forward slash F A Q dot JSON, इस तरीके से ये हमने इसका रिलेटिव पाथ फाइंड आउट कर लिया। अब यहाँ पे मैं जाऊँगा, देखो जब भी हम डेटा के साथ खेलते हैं इन React, ये तो आपको मालूम ही होगा कि गाइस हमें स्टेट की नीड है, तो हम क्या कर लेते हैं, कॉन्स्ट, यहाँ पे मैं चलता हूँ एंड मैंने क्या लिखा है, या डेटा लिखा है, चलो ठीक है, सेट डेटा एंड मैं इक्वल टू यहाँ पे लिख देता हूँ यूज स्टेट, ठीक है। बाय द वे वो एक एरे है। बाय द वे मैंने यहाँ पे ये एक इनिशियल वैल्यू इसकी मैंने एक एम्प्टी एरे ली, क्योंकि हमारा जो जेसन डेटा वो एक एरे ऑफ एन ऑब्जेक्ट है, ठीक है। सो ये आपको इंपॉर्टेंट चीज़ है जो जिसको ध्यान में रखना है। कंट्रोल स्पेस, ओके, कोई सजेशन आ नहीं रहा है मुझे, कोई बात नहीं। आ, यहाँ पे आपको ये जो यूज स्टेट है उसको गेट करना पड़ेगा फ्रॉम our React लाइब्रेरी, ठीक है। अब इसका कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब ये जो सेट डेटा है, ध्यान से देखना मैं क्या करूँगा, मुझे डेटा ऑलवेज चाहिए, नो मैटर व्हाट मुझे डेटा ऑलवेज चाहिए, तो उसके लिए हम यूज इफेक्ट यूज़ करेंगे, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ इस तरीके से, एक डिपेंडेंसी एरे में मैंने एम्प्टी एरे रख दी, तो इसका मतलब ये कि सिर्फ फर्स्ट टाइम वो जो डेटा है वो लोड होगा, उसके बाद नहीं होगा। सो मैं बस यहाँ पे क्या करूँगा, we have this set data and directly यहाँ पे FAQ, वो जो हमारा ये जो FAQ है उसको मैंने इसके अंदर पास कर दिया। तो ऑलवेज जब भी हमारा पेज फर्स्ट टाइम लोड होगा तो we I mean because of this use effect हमारा ये जो सेट डेटा है अपडेटेड फंक्शन, उसमें मैं ये डेटा पास कर दे रहा हूँ। इट मीन्स कि हमारा ये जो डेटा है उसमें हमारे हमारा ये जो जेसन डेटा है वो आ चुका होगा, ठीक है। अगर वो आ चुका होगा तो then it's super easy for us, right. हम सिंपली यहाँ पे मैप मेथड यूज़ कर सकते हैं। Let's go over here and मेरे पास अब कुछ कोड है, मैं उसको कॉपी पेस्ट करना चाहूँगा आप लोगों के लिए, क्योंकि कहने को तो वो JSX है बट देखा जाए तो <laughs> आपका वो एक HTML ही है, ठीक है। इसको मुझे क्लोज करना होगा, क्लोजिंग टैग इसका रह गया, चलो ठीक है। ये जो अनऑर्डर अनऑर्डर तो नहीं बोलूँगा, चलो या अनऑर्डर लिस्ट के अंदर अब हमें उसको वन बाय वन लूप करके दिखाना है। So we have a data dot map, ठीक है, इस तरीके से, and let's have a current element and let's go over here, we need to return. And यहाँ पे आप मैं क्या करता हूँ, एल आई लेता हूँ इस तरीके से कि यहाँ पे ये जो पर्टिकुलर एक क्वेश्चन है ये बेसिकली कंप्लीट एक डेटा है जिसको मैंने फ्लैक्स की मदद से एक को लेफ्ट में और दूसरे को राइट में मैंने पास की हुई है। तो इन दोनों के लिए मैं एक पेरेंट डिव यहाँ पे ले रहा हूँ, ठीक है, एंड एक क्लास नेम इनको देना ज़रूरी है जिसको मैंने accordion ग्रीड करके दे रखी है, ठीक है। अब इतना मेरा काम हो गया। अब इसके अंदर मैंने एक पैराग्राफ ली है जिस पे मैं लिख दूंगा मेरा ये जो भी क्वेश्चन, तो मैं डायरेक्टली लिख नहीं सकता। So we have a current element dot क्वेश्चन, ठीक है। एंड ठीक इसी के नीचे मैं चलूँगा and then we have a button जिस पे मैं अब भी फिलहाल के लिए शो करके रख देता हूँ। ऑलराइट, सो ये जो पार्ट अभी आपको इतना लाल दिखाई दे रहा है, लेट्स चेक इट आउट कि क्या, okay missing key props. Guys कभी भी आप अगर, आ, मैप मेथड यूज़ करते हो देन मेक श्योर कि आप ऑलवेज की मेथड वहाँ पे पास कर दो। And so current element dot I D मैं दे दे रहा हूँ इस तरीके से, ठीक है। अगर इतना भी मैं करता हूँ एंड अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, so let's check it out कि क्या हो रहा है, यहाँ पे जो डेटा मिल नहीं रहा हमें, एक बार मैं रिफ्रेश करना चाहूँगा, ठीक है। So the requested module source A P I import does not, okay, does not provide. And एक काम करते गाइस, अगर वो जो डेटा है ना हम उसको डायरेक्टली गेट कर सकते हैं बाय द वे। एंड ये एफ ए क्यू जहाँ जहाँ मैंने लिखा है इसको गाइस मैं सिंपल सा स्मॉल में एफ ए क्यू कर देता हूँ, ठीक है। एफ ए क्यू, इसको भी एफ ए क्यू कर देता हूँ। आई गेस अब कोई प्रॉब्लम नहीं होगा क्योंकि वहाँ पे ऐसा कुछ इंपोर्ट एक्सपोर्ट का सीन ही नहीं है। मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ, एक बार इसको रिफ्रेश करता हूँ एंड बूम गाइस सी, देखो मेरा काम हो गया, मुझे मेरा डेटा आ भी गया, देखो कितनी ईजिली, ठीक है। अब ये है कि शो पे करने पे कुछ होने वाला नहीं है, ठीक है। एंड आई नो आपके मन में आ रहा होगा ये मैंने क्या कर दिया, तो गाइस इसमें तो कुछ ऐसा पहाड़ वाला कुछ था ही नहीं। मैं बस एक बार आपको ये जो हमारा डेटा है, ये वाला जो data you know after like update होने के बाद इसमें हमें क्या मिल रहा है वो मैं आपको एक बार दिखा दूंगा, तो आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। एंड अगर मैं कंपोनेंट पे भी चलता हूँ accordion पे, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि स्टेट पे मुझे सारा डेटा आ चुका होता है। आईडी, एक सेकेंड मैं आपको थोड़ा सा जूम करके दिखा देता हूँ। ये देखो, ये देखो ना, हमारे हुक्स वाला जो स्टेट है, ID, question and then answer, तो ये तीनों के तीनों चीज़ गाइस हमें यहाँ पे आ चुका है। तो दैट्स द रीज़न वाई, ठीक है, इसको मैं अब हटा देता हूँ। That is the reason why current element dot I D, current element dot question, एक हमारा डिप था एंड एक पैराग्राफ होगा जिसके अंदर मैं लिख देता हूँ current element dot not, we have a answer, I guess, या आई गेस इट्स आंसर, या देखो मेरा काम हो गया। सो, मुझे सारा डेटा यहाँ पे आ गया है। अब जस्ट मुझे क्या करना है कि मुझे ये डेटा तभी दिखाना है जब मैं इस पर क्लिक करूँ, एल्स नहीं दिखाना है, ठीक है। तो, अ, अब यहाँ पे चीज़ें हैं जो अब आपको ध्यान में रखना है। तो सबसे पहले हम एक काम करते हैं ना, ये जो डेटा है क्यों ना हम इसके लिए एक सेपरेट सा कंपोनेंट बनाएं, because React is all about your component, है ना। तो, अ, इसको मैं हटा रहा हूँ। मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे रिटर्न पे मैं एक एफ ए क्यू करके एक फोल्डर बना रहा हूँ, आई मीन एक कंपोनेंट बनाऊंगा जिसपे मेरा ये जो की होगा current element dot I D and जो मेरा, अ, करंट डेटा होगा विल बी इक्वल टू मेरा ये जो भी करंट एलिमेंट है वो मैं पास कर रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे मैं चलूँगा, ये जो कंपोनेंट है इसी के अंदर मैं एक और फोल्डर बना रहा हूँ जिसका नाम होगा गाइस सिंपल आपका यूजर इंटरफेस यूआई, ठीक है। उस यूआई के अंदर एक न्यू मैं, अ, F A Q dot J S X component create करूँगा।
एंड मैं उसको पेस्ट कर रहा हूँ, ठीक है। अब ये जो पार्ट है इसको मैं डायरेक्टली पेस्ट नहीं कर सकता, मुझे रिटर्न लिखना ही पड़ेगा। एंड इस तरीके से मैंने कर दिया, ठीक है। अब ये जो की है इसकी मुझे यहाँ पे नीड नहीं है क्योंकि उसको तो मैंने यहाँ पे पास कर दी। अब ये जो FAQ है यहाँ पे कंट्रोल एस सेव, यहाँ पे इस तरीके से मैंने इसको एकदम टॉप पे कर लिया, यहाँ पे सी इसको मैंने इंपोर्ट कर लिया। अब ये जो की है एंड then ये जो करंट डेटा है इसको मैं कॉपी करूँगा, यहाँ पे मैं आऊँगा, मैं डायरेक्टली डिस्ट्रक्चर कर रहा हूँ करंट डेटा को इस तरीके से। अब ये जो पार्ट है क्वेश्चन एंड then answer, इनको मैं डायरेक्टली फर्दर डिस्ट्रक्चर कर सकता हूँ एंड I know ये आपको भी मालूम होगा। And that is guys simple, let's go with question and let's go with answer and इसको मैं कर देता हूँ यहाँ पे करंट डेटा। इससे एटलीस्ट ये जो चीज़ें हैं मुझे लिखने की नीड नहीं है। एंड अभी ये जो मुझे रेड वार्निंग दिख रहा है because of E S lint, तो मैं डिसेबल कर दे रहा हूँ फिलहाल इस चीज़ के लिए। So E S lint disable React prop types, ठीक है, क्योंकि हम थोड़ी टाइप स्क्रिप्ट में काम कर रहे हैं फिलहाल। ये मेरा काम हुआ, ये मेरा काम हुआ। So at least now you can check it out, like it's looking nice, clean है ना, एकदम सिंपल सा, एंड कितना प्यारा ये लग रहा हमें, है ना। ये देखो ना, सेम वही है जो थोड़ी देर पहले था, इट जस्ट नाउ हमने इसको थोड़ा और बेटर बनाने की कोशिश की है, ठीक है। इतना मेरा काम हो गया। एंड uh, इसको मैं हटाता हूँ, इसको भी मैं हटाता हूँ यहाँ से app dot C S x, इसको फिलहाल uh, रहने देता हूँ। अब ध्यान से देखिएगा कि इस यहाँ पे दो चीज़ें जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड जिसको मैंने हमारा जो Source Code है वहाँ पे भी गाइस मैंने पूरा लिखा हुआ है। डोंट वरी, इसको मैं और बेटर तरीके से कर दूंगा, बट यहाँ पे ना फंक्शनैलिटी है कुछ आ, दो चीज़ जो आपको पता होना चाहिए। ये वाली जगह पे देखो, function to toggle FAQ, आपको एक फंक्शन क्रिएट करना है जिसका नाम होगा हैंडल टॉगल, उसमें आपको एक आईडी पास करनी है। अब जब आप उस बटन को क्लिक करोगे तो ये वाला जो फंक्शन है वो कॉल होगा, उसमें हम एक आईडी पास कर रहे हैं, ठीक है। तो उस फंक्शन के अंदर हमें ये चेक करना है कि जिस भी कार्ड या टैब को हमने क्लिक किया, क्या वो आईडी, क्या वो टैब हम फर्स्ट टाइम कर रहे हैं या सेकंड टाइम कर रहे हैं। अगर हम सेकंड टाइम करें इट मीन्स कि अब हमें उसको क्लोज करना है। फर्स्ट टाइम करेंगे, सो पे क्लिक करेंगे तो ओपन हो जाएगा, एंड अगेन अगर हम क्लिक करेंगे तो वो क्लोज हो जाएगा। तो वो चीज़ हमें चेक करना है। एंड इसी में सेकंड चीज़ ये जो है, आपको ये मेक श्योर करना है कि यूज़र जब भी जिस भी पर्टिकुलर टैब पे क्लिक कर रहा होगा, हम एक और स्टेट वेरिएबल लेंगे एंड उस स्टेट वेरिएबल की वैल्यू हम जो करंट आईडी है उससे मैच करा देंगे या उसमें सेट कर देंगे। I know थोड़ा सा ये आपको ट्रिकी लग रहा है फिलहाल अभी के लिए, बट मैं आपको समझाता हूँ, ठीक है, ध्यान से देखना। फंडा कुछ नहीं, सिंपल सा है। जब भी इस पर मैं क्लिक करूंगा for the very first time, मुझे डेटा दिखाना है, राइट। एंड जब मैं वापस क्लिक करूँगा तो डेटा मुझे हाइड करना है, इतना तो आपको पता चल गया। एंड कैसे ही नहीं ये पता चल रहा है कि जैसे ही देखो अभी फर्स्ट वाला ओपन है, सेकंड वाले को आ, क्लिक करते ही वो फर्स्ट वाला आई मीन क्लोज कैसे हो जा रहा है। उसके पीछे का बस एक ही लॉजिक है कि हर एक कंपोनेंट, हर एक कार्ड का अपना खुद का एक यूनिक आईडी है एंड एक इज एक्टिव करके एक हम स्टेट वेरिएबल लेंगे एंड उस पर हम वो यूनिक आईडी पास कर देंगे, ठीक है। उसके बेस पे हम चेक कर रहे हैं। अब मैं आपको बताता हूँ, देखो अभी हम ये कर लेते हैं, थोड़ा बहुत आइडिया I guess आपको आ गया होगा। तो आ, ये हमारा FAQ है, ठीक है, ध्यान से देखना। सो गाइस आप देख लीजिए, यहाँ पे मैं चलता हूँ, एक सिंपल तरीका मैं आपको बताता हूँ, ठीक है, जो कि आपको पता चलेगा वो सिंपल तरीका क्यों इतना यूजफुल नहीं है। सो, जल्दी से मैं यहाँ पे इज़ एक्टिव एक काम करता हूँ, एक्टिव एक्टिव आईडी, ठीक है, मैं ये क्यों कर रहा हूँ आपको बताता हूँ। And we have a use state, ठीक है, इसके अंदर फिलहाल ना मैं फॉल्स वैल्यू डाल रहा हूँ कि मतलब वो एक्टिव नहीं है। सो, अब ध्यान से देखना, ये जो मेरा पर्टिकुलर बटन है इसको मैं क्या करने वाला हूँ, हटा रहा हूँ। अब अगर मेरा बटन एक्टिव रहा, देखो क्या करने वाला हूँ मैं, आ, अगर वो एक्टिव रहा, ठीक है, तो हमें कौन सा बटन दिखाना है, क्लोज वाला बटन। अगर वो एक्टिव नहीं है तो हमें कौन सा बटन दिखाना है, शो वाला बटन। ये तो आपको आइडिया आ गया। एंड गाइस सेम यहाँ पे भी आपको वही करना है, एक्टिव आईडी अगर रहा देन एंड देन ओनली आपको आंसर्स दिखाने हैं, ठीक है। कंट्रोल एस सेव कर रहा हूँ। अब फिलहाल इसको एज इट इज़ रखो, मैं यहाँ पे आता हूँ इस जगह पे एंड दिस इज आवर्स। तो ये देखो एटलीस्ट अब यहाँ पे पहले मुझे सारा का सारा वो जो आंसर्स है वो दिखाई दे रहा था, बट अब नहीं दिखाई दे रहा। क्यों? क्योंकि मैंने क्या कर दिया यहाँ पे बाय डिफॉल्ट फॉल्स दे रखा है एंड फॉल्स दिया है तो ये तो आंसर्स कभी दिखेंगे नहीं एंड ऑलवेज मुझे ये शो वाला बटन दिखाई देगा। बट हाँ, अगर कोई इस बटन पे क्लिक करता है ना, ऑन क्लिक, अगर कोई इस बटन पे करता है क्लिक तो मैं एक फंक्शन चलाना चाहूँगा, हैंडल बटन, ठीक है, हैंडल बटन लिख दो, कुछ भी आप लिख सकते हो, हैंडल बटन। ध्यान से देखना, मुझे कुछ नहीं करना है हैंडल बटन में, मैं बस एक सिंपल सा लॉजिक ये लगाऊंगा कि जब भी कोई इस बटन पे करेगा क्लिक तो सेट ये जो एक्टिव आईडी है टॉगल करा दूंगा मैं एक्टिव आईडी के। इसका मतलब है कि जब भी कोई बटन पे करेगा क्लिक तो जो मेरा पहले एक्टिव आईडी की वैल्यू थी फॉल्स, मैं उसको अब कर दूंगा ट्रू। एंड द मोमेंट इसकी वैल्यू होती है ट्रू तो वो जो पर्टिकुलर देखो ना ये इंडिविजुअल एलिमेंट की बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है, जिस पे हम क्लिक कर रहे हैं इसकी वैल्यू द मोमेंट हो जाएगी ट्रू, तो अब हमें शो के बदले क्लोज का बटन दिखाई देगा एंड साथ ही साथ हमें उसका आंसर भी दिखाई देगा।
सिंपल, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। एंड बूम गाइस, ये देखो, ये देखो, ये देखो, वापस क्लिक करूँगा चला जाएगा। तो कहीं ना कहीं बहुत जगह पे आपको यही डेटा मिलेगा, इसी तरीके का accordion मिलेगा जिसमें काम तो बराबर है, बट एक ही प्रॉब्लम है ना कि एक साथ सभी के सभी ओपन हो गए। देखो ना, अब मुझे इंडिविजुअली उनको क्लोज करना पड़ रहा है। मुझे क्या चाहिए था कि फर्स्ट वाले को क्लिक करूं एंड जैसे ही लास्ट वाले को क्लिक करूं तो वो चला जाए, बट फर्स्ट वाला उधर ही है, सेकंड वाला क्लिक करूंगा तो सेकंड वाला उधर ही है। कहने का मतलब ये देखो, फर्स्ट वाला जब ओपन है तो द मोमेंट मैं सेकंड वाले पे क्लिक करूंगा वो अपने आप क्लोज हो जाता। तो एट एट अ टाइम हमारा फोकस सिर्फ उसी पे ही है, बट इस लॉजिक के चलते लाइक वो हम नहीं कर पा रहे हैं। तो कहीं ना कहीं ये अगर आप करते तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, इतना अगर आपने खुद से कर लिया तो बहुत बड़ी बात है। बट अब मैं आपको बताता हूँ कि क्यों ये तरीका काम नहीं करेगा इस तरीके से, क्योंकि इसमें हम कुछ ट्रैक कर ही नहीं रहे कि लाइक एट अ टाइम हम किसको क्लिक कर रहे हैं, right. So that is the reason why हम क्या करेंगे, एक और चीज़, एक और चीज़ हमारे पास कुछ तो भी क्लास है जो मैं आपको साथ शेयर करना चाहूँगा कि जैसे ही मेरे पास एक क्लास है, हाँ, यहाँ पे बटन वाले में, कि मतलब अगर वो एक्टिव रहता है, ठीक है, तो ये हम एक क्लास ऐड कर देंगे, वरना कुछ नहीं। एंड ये एक्टिव रहा तो मतलब मुझे वो रेड कलर ऐड करना है, बस सिंपल यही है इसका। अब ये जो इज एक्टिव कहाँ से आया मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे ये जो हैंडल बटन मैंने लिखा है, मैं यहाँ पे ऑन टॉगल करके एक आ, आप ये कह सकते हो कि मैं डायरेक्टली यहाँ पे ना ये प्रॉप्स एक्सेप्ट या एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। एंड इसकी भी मुझे यहाँ पे अब कोई नीड नहीं है, वो जस्ट मैंने एज इट इज़ आपको दिखाई थी। इवन इसकी मुझे यहाँ पे कोई भी नीड नहीं है। ये सब हम हमारे पेरेंट कंपोनेंट पे करेंगे इस तरीके से। सो गाइस, मैं अब एक न्यू प्रॉप्स यहाँ पे पास कर रहा हूँ इज एक्टिव, एंड जहाँ पे हमारा ये जो एक्टिव आईडी है, is it triple equal to हमारा जो करंट एलिमेंट है उसकी आईडी से वो मैच कर रहा है या नहीं। अभी आपके मन में आ सकता है कि एक्टिव आईडी यहाँ तो फॉल्स है, तो हम फॉल्स को कैसे हम उस करंट आईडी से मैच करा सकते? नहीं, नहीं करा सकते। बट अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान से देखिए, मैं यहाँ पे एक चीज़ एक्सेप्ट कर रहा हूँ, एक्सपेक्ट आप कह सकते हो, you know expect कर रहा हूँ कि कोई तो भी एक बटन है ऑन टॉगल करके, ठीक है, ये भी एक प्रॉप्स है। सो, यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, ऑन टॉगल एक प्रॉप्स अब मैंने बनाई, मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक फंक्शन पास कर दे रहा हूँ, ठीक है, जिस पे मैं हैंडल, वही याद है थोड़ी देर पहले जो मैंने बनाया था हैंडल बटन, एंड इस पे मैं हमारा ये जो भी करंट एलिमेंट है डॉट आईडी मैंने पास कर दी। अब देखो एक चीज़ याद रखना, जब भी मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ तो हम क्या कर रहे हैं, मैं ये ऑन टॉगल वाले फंक्शन को कॉल कर रहा हूँ जो कि हमने हमारे पेरेंट पे डिफाइन की है, एंड द मोमेंट उस पर मैं क्लिक करता तो वो ये हैंडल बटन वाले जो फंक्शन है उसको वो कॉल कर रहा है, ठीक है। So const handle button, and हम यहाँ पे एक आईडी पास कर रहे हैं एज पैरामीटर, तो मैंने आईडी यहाँ पे पास कर ली। अब ये जो डाउट था ना आपका, ये अब आपका क्लियर होगा। क्यों? क्योंकि इसके अंदर ये जो सेट एक्टिव आईडी है ठीक है, इस तरीके से मैं जा रहा हूँ सिंपल। एंड आपको मालूम है जब भी आप यूज स्टेट यूज़ करते हो उसका जो अपडेटेड फंक्शन होता है उसमें हमें प्रीवियस डेटा मिलता है। तो मैं प्रीवियस आईडी ले रहा हूँ एंड मैं ना आपको क्लियर बता रहा हूँ, यहाँ पे आपको इस तरीके से ये एक पैरेंथेसिस देना जरूरी है। अब मैं बस ये चेक करूँगा क्या मेरा ये जो प्रीवियस आईडी था, is I mean is it triple equal to जो भी आईडी अभी यूजर ने क्लिक की है उसके अगर वो बराबर है तो आप क्या कर दो, वहाँ पे फॉल्स ऐड कर दो, एल्स वो आईडी वहाँ पे पास कर दो। ये जो एक ट्रिक है, ट्रिक तो नहीं बोलूँगा, यही एक मेन फंक्शनैलिटी है जिसको आपको ध्यान में रखना। कितना ईजी है ना, जब भी कोई उस शो वाले बटन पे क्लिक करेगा तो ये वाला जो अपडेटेड फंक्शन है उसको हमने गेट की, उसके अंदर मैंने प्रीवियस आईडी को गेट किया एंड अगर वो जो प्रीवियस आईडी उसी आईडी से मैच कर गया जिसको मैंने फिर से क्लिक की थी तो अब उसकी वैल्यू आप फॉल्स कर दो। एंड अगर प्रीवियस आईडी एंड अभी जिस पे भी मैंने क्लिक की उसकी आईडी अगर मैच नहीं करती है तो वही आईडी आप रहने दीजिए। तो इससे होगा ये कि अब ये जो एक्टिव आईडी की वैल्यू हो जाएगी करंट आईडी की वैल्यू, एंड अगर वो करंट आईडी की वैल्यू यहाँ पे अब हो जाएगी वो करंट आईडी की वैल्यू इस तरीके से, तो यूजर ने जिसको क्लिक की एंड जिस टैब पे हमें अगर उनका मैच हो गया तो इसकी वैल्यू हो जाएगी ट्रू, एंड अगर ये ट्रू है तो ये जो इज एक्टिव है इसको तो मैंने एज अ प्रॉप्स पास की थी वहाँ पे, तो मैं यहाँ पे गेट करूँगा। तो इफ इज इट ट्रू तो मतलब हमें इसको दिखाना है, ठीक है। इसको भी कॉपी कर रहा हूँ, यहाँ पे पेस्ट कर रहा हूँ, यहाँ पे इस तरीके से पेस्ट कर रहा हूँ, इस तरीके से, समझ गए। जो थोड़ी देर पहले मैंने आपको एक बताया था यहाँ पे फॉल्स एंड ट्रू करके, अब वो हम इसकी मदद से चेकआउट कर रहे हैं। एंड आई होप अब आपको पता चल गया कि ये किस तरीके से हो रहा होगा। इतना अगर आप कर देते हो ना, एंड मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ एंड रिफ्रेश करता हूँ, सो ये देखो close, so so close and ये देखा, देखा, यही तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो ना, द मोमेंट इस पे मैं क्लिक करूंगा वो चला जाएगा, बंद हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे वही कंडीशन है। फर्स्ट टाइम मैं देखो, अगर मैं फर्स्ट टाइम क्लिक करता हूँ, ठीक है, एंड मैं अगर शो पे क्लिक कर रहा हूँ तो, तो मुझे ये दिख जाएगा। क्यों? क्योंकि अगर मैं फर्स्ट टाइम क्लिक कर रहा हूँ तो मेरा जो प्रीवियस आईडी होगा, इसका प्रीवियस आईडी तो फॉल्स है, तो क्या एक फॉल्स कभी आईडी के बराबर होगा? सपोज आईडी इसका वन है तो फॉल्स एंड वन इनका कोई मिलाप ही नहीं है, राइट। तो ये क्या हो जाएगा, अरे ये तो फॉल्स है, तो ये इसकी वैल्यू वहाँ पे आ जाएगी। तो हमें यहाँ पे क्या मिल जाएगा, एक आईडी आ जाएगी। तो वो आईडी हम इससे मैच करा रहे हैं एंड ऑब्वियसली ये तो मैच होना ही, तो इसकी वैल्यू ट्रू हो जाएगी, तो मुझे यहाँ पे डेटा आ जाएगा। तो उसके चलते मुझे यहाँ पे for the very first time data आ जाता है। अब वापस से मैं उसी बटन के इस बट आई मीन उसी टैब के इस बटन को जब मैं क्लिक करता हूँ तो वो बंद हो जाता है। क्यों? क्योंकि फर्स्ट टाइम जब मैंने क्लिक की, ये तो आपको मालूम है कि अब इसके पास एक आईडी आ चुका है, ठीक है। तो प्रीवियस आईडी के पास एक आईडी आ चुकी है, तो वो आईडी अब जब मैं वापस से उसी पे ही क्लिक करूँगा तो पहले भी तो वही आईडी थी, तो मेरा प्रीवियस आईडी एंड वो जो करंट आईडी है दोनों तो सेम है, तो अब इसकी वैल्यू हो जाएगी ट्रू। तो अगर ये ट्रू है तो गाइस ये आपका फॉल्स हो जाएगा। फॉल्स मतलब अब इसकी वैल्यू वापस से फॉल्स हो गई एंड फिर से यहाँ पे फॉल्स आ जाएगा। तो फॉल्स और आईडी का तो कुछ लेना देना है नहीं, तो बाय डिफॉल्ट ये आपका फॉल्स हो गया। एंड ये अगर फॉल्स है तो आपका तो फिर ना ये दिखाई देगा ना आपको ये दिखाई देगा, कुछ भी नहीं दिखाई देगा, समझ रहे हो ना। एंड इस तरीके से गाइस आपका ये काम करता है। एंड या this is it. So मैं तो इतना ही कहूँगा कि गाइस इतना समझाने के बाद भी अगर आपको डाउट आ रहा है तो प्लीज़ आप एक और बार इस वीडियो को रिपीट कीजिएगा। एंड अगर उसके बाद भी नहीं आता तो, तो फिर मैं आपको 110% रिकमेंड कर सकता हूँ कि आपको प्रैक्टिस की नीड है। स्पेशली ये जो मेरा पार्ट है आप इनको जरूर देखिएगा, जहाँ पे मैंने lifting the state up and ये सब वो सब बताया है, error handling, passing JSX as a props, class versus class name and और भी चीज़ें हैं जो मैं uh, चाहता हूँ कि आप देखिए। यहाँ पे React यूज स्टेट जो भी है, हाउ स्टेट वर्क्स, ये मतलब ये सारी चीज़ों को आप देखो, ये वाला बहुत लिफ्टिंग द स्टेट अप, ये वाला जो पार्ट है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर देखिएगा तो आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। So yeah guys this is it. आज इस वीडियो के लिए इतने। I know video थोड़ा लंबा चला गया, हालांकि कॉन्सेप्ट तो सिंपल था, लेकिन मेरा मेन मकसद था आपको अच्छे से समझाना ताकि आपको पता चल जाए कि कैसे ये काम कर रहे हैं, ठीक है। प्रैक्टिस के साथ ही होगा गाइस, टेंशन मत लीजिए। Source Code बिल्कुल फ्री है, प्लीज़ आप ये 249 वाले को भी बाय कर सकते हो if you want to support me, है ना। लोग पैट्रियन बोलते हैं, मुझे पैट्रियन ही डाइक, अगर आप कुछ दे रहे हो तो उससे 100 गुना ज़्यादा मैं आपको पूरा Source Code दे रहा हूँ। एंड चैनल को लाइक, आई मीन वीडियो को लाइक, कमेंट करके बताइए आपको कैसा लगा। And next target is 7 lakh subscriber, अभी तक नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा। मिलता हूँ कल की वीडियो में, एंड बहुत जल्द React का मेगा प्रोजेक्ट आने वाला है एंड आई होप आपको बहुत ज़्यादा मजा आएगा। सो गाइस मिलते हैं कल की वीडियो में, till then guys thank you so much, take care.